Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। आज हम rational numbers को कंपेयर करना सीखेंगे और Shortcut Tricks के साथ सीखेंगे, ग्रेटर का साइन लगाना, लेस का साइन या फिर इक्वल का साइन। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ बच्चों को माइनस की वजह से आती है। सारे कंसेप्ट्स आज क्लियर करेंगे, स्टेप बाय स्टेप शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करता हूं। यहाँ फर्स्ट पार्ट है माइनस फाइव ओवर सेवन और दूसरी तरफ है टू ओवर थ्री। कंपैरिजन का मतलब तो यही है कि बीच में या तो ग्रेटर का साइन लगाओ, लेस देन का साइन लगाओ या इक्वल का लगाओ। और अगर आप क्विक आंसर चाहते हैं तो एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, तो इतना सोचने की जरूरत ही नहीं है। जो नेगेटिव नंबर है वो छोटा होगा, पॉजिटिव वाला बड़ा होगा। तो यहाँ पर मेरा सिंबल कौन सा आएगा, ये वाला, minus five over seven is less than two over three. Her part में सेपरेट कंसेप्ट्स आ रहे हैं, इसलिए बड़े गौर से देखना। फर्स्ट कंसेप्ट क्लियर होगा। अगर एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है तो सीधा ही पता लग गया कि नेगेटिव वाला छोटा है। चलिए आगे चलते हैं। सेकंड पार्ट देखिए। सेकंड पार्ट में क्या है, माइनस फोर ओवर फाइव है एक तरफ, दूसरी तरफ है माइनस फाइव ओवर सेवन। आपने पहले भी पढ़ा होगा कि जब इस तरह से दो rational number हों तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके इजीली चेक कर लेते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करने का मतलब पता क्या है, ये सेवन को इधर मैंने मल्टीप्लाई किया किसके साथ, माइनस फोर के साथ। सेवन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी एट आएगा। और इधर वाले फाइव को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करना है, फाइव को माइनस फाइव से करोगे तो माइनस ट्वेंटी फोर फाइव आएगा। बहुत सारे बच्चों को तो यहाँ कंफ्यूजन हो जाती है। अगर मैं आपसे भी पूछूं, बताइए माइनस ट्वेंटी एट और माइनस ट्वेंटी फाइव में से कौन सी वैल्यू बड़ी है, बड़े लोग कंफ्यूज होते हैं, इसलिए सुनना ध्यान से। एक बार माइनस का साइन भूल जाओ तो ट्वेंटी एट बड़ा होता है, होता है ना, ट्वेंटी एट ट्वेंटी फाइव से बड़ा होता है। जब दोनों के साथ माइनस का साइन लगा दिया तो उल्टा हो जाता है। यहां माइनस ट्वेंटी एट जो है माइनस ट्वेंटी फाइव से छोटा है। पहले तो ये कंसेप्ट क्लियर कर लो। नंबर लाइन के ऊपर गौर से अगर देखो तो ऐसे ही होता है ना, जीरो इधर माइनस वन इधर माइनस टू। अब माइनस टू नंबर लाइन पे लेफ्ट साइड में आता है तो फिर माइनस टू जो है माइनस वन से छोटा हो जाता है, जबकि टू बड़ा होता है। मैं यहां लिख के दिखाऊं, टू बड़ा होता है लेकिन जैसे ही माइनस टू कर देते हैं तो माइनस वन से छोटा हो जाता है। दोनों तरफ माइनस का साइन लगते ही साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है, टेक्निकली बात करें तो। तो इसलिए यहां पर माइनस ट्वेंटी एट जो है माइनस ट्वेंटी फाइव से छोटा है। अब जिस तरफ नंबर छोटा होगा ना, सेम सिंबल ऊपर आएगा। तो यहां पर अगर कंपैरिजन करना है तो ये लेस देन का साइन आएगा। ये नोट करो, दोबारा सुन लो। आपने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, वैल्यू नीचे लिख दी। जो रिलेशन इन दोनों का है वही रिलेशन ऊपर वाले rational numbers का बनेगा। और पार्ट्स करेंगे और क्लैरिटी होगी। थर्ड पार्ट देखिए, थर्ड पार्ट में क्या है, एक है माइनस सेवन बाई एट, दूसरा फोर्टीन ओवर माइनस सिक्सटीन। सबसे बड़ा पंगा यहां पर क्या होता है, बच्चे क्या करेंगे, जिस सर ने बताया था क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, चलो जी उठा के इसको इधर कर दिया, इसको इधर कर दिया, हो गया गलत। क्यों गलत हो गया, सुनो ध्यान से, गलती पता होनी चाहिए। गलती क्या है भी, यहां माइनस का साइन आप ऊपर ले रहे हो, यहां नीचे ले रहे हो, तो आंसर में गड़बड़ आएगी आएगी। पहले उस गड़बड़ को दूर करना है। कैसे उस गड़बड़ को दूर करना है, ये जो माइनस का साइन है ना, यहां से हटाओ और इस माइनस के साइन को रखो ऊपर, हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए। रूल भी तो समझना है ना, ये रूल लगेगा कब, माइनस के दोनों साइन ऊपर होंगे तो रूल लगेगा, एक ऊपर एक नीचे से गड़बड़ हो जाएगी, उल्टा आंसर आ जाता है। पहले साइन ऊपर लिख दो, अब सेम रूल लगा दो कि जी मैंने 16 को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करना है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, सेवन सिक्स आर फोर्टी टू और ये one hundred twelve, minus one twelve आएगा। और उठा के आप इसको इधर लेके जाओ, माइनस फोर्टीन को एट के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पर क्या बनेगा, ये तो सेम ही बन रहा है। अगर दोनों सेम बन रहे हैं तो बहुत खुशी की बात है। अगर ये दोनों सेम है तो बीच में कौन सा साइन आएगा, इक्वल का आएगा कि नहीं। अगर यहां इक्वल का साइन आएगा तो फिर एक बात समझिए कि ऊपर भी आपके पास साइन कौन सा लगाना है, यहां पर इक्वल का लगाना है। मुश्किल नहीं लग रहा होगा, इजी है, बस आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। और भी पार्ट्स हैं, आप और पार्ट्स भी ट्राई करके देख सकते हैं। आप फोर्थ पार्ट देखिए, माइनस एट ओवर फाइव, इधर minus seven over four, four को इधर मल्टीप्लाई करिए, minus eight multiply four minus thirty two, five को माइनस सेवन से करिए माइनस थर्टी फाइव। अब बताइए इनमें रिलेशन क्या है, कौन सी वैल्यू बड़ी है, माइनस थर्टी टू बड़ी है ना, तो यहां ग्रेटर का साइन ऐसे आएगा, जो यहां लगाना है वही ऊपर आएगा, तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, राइट। दो पार्ट और बाकी है अभी, और करते हैं और क्लैरिटी होगी, एंड तक देखना वीडियो। ये देखिए वन ओवर माइनस थ्री, एक तरफ माइनस वन ओवर फोर। चलो एक नई चीज और बता देते हैं, जरूरी नहीं कि माइनस के साइन दोनों ऊपर ही हो न्यूमरेटर के साथ, या दोनों नीचे या दोनों ऊपर, पोजीशन सेम होनी चाहिए। हम चाहें तो मैं आपको यहां से माइनस का साइन हटा दूं ये वाला, कि नहीं मेरे को ये वाला माइनस का साइन यहां नहीं रखना, मेरे को ये माइनस का साइन नीचे रखना है, रख लो, क्या फर्क पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं है। जब मैंने सॉरी जब यहां देखो, अब यहां पर आपने क्रॉस मल्टीप्लाई करना है इसको ऐसे, माइनस फोर को वन से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, माइनस फोर। इधर माइनस थ्री को अब वन से करोगे तो कितना आएगा, माइनस थ्री। अब बताओ माइनस फोर बड़ा या माइनस थ्री बड़ा?
माइनस थ्री बड़ा होगा नंबर लाइन के ऊपर। तो यहाँ पर ये साइन ऑफ इनइक्वालिटी आएगा, यहाँ पर ये आएगा तो जी फिर ऊपर भी यही सिंबल आने वाला है। ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। लास्ट वाला पार्ट देख लीजिए एक बार, सिक्स्थ पार्ट। सिक्स्थ पार्ट में फाइव अपॉन माइनस इलेवन, इधर माइनस फाइव अपॉन इलेवन, ठीक है जी। इसमें कोई कैलकुलेशन मत करो, मैंने अभी अभी बताया कि माइनस का साइन आप ऊपर नीचे कर सकते हो, तो ये माइनस का साइन अगर मैं ऊपर ही रख दूं तो दोनों सेम ही तो बन रहा है, तो यहाँ पर कौन सा साइन आएगा, इक्वल का साइन आएगा। I hope comparison of rational number काफी कंसेप्ट समझ आए होंगे, क्लियर हो गए होंगे। Thanks for watching the video.